नो दो ग्यारा तेरा नो बाईस, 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 नो दो ग्यारा तेरा नो बाईस जिसके कारण में एक पेपर में फेल हो गया था इसके क्लिet इस बापम हम अपना रोल यांबर याद कर लिए हूं प्रो नक्राइये यहारी जैने क्यों प्रोच मुझे टें। लुम्ह में पढ़ने दे Mean तो जा यहां से सभी लोग मेरी बास सुनो सभी लोग लाइन में खड़े हो जाओ एक-एक करके मैं सब को चेक करूंगा फिर एक-एक करके सम अंदर जाएंगे यह क्या है रहे तेरे पास यह क्या लेके जा रहा है सर जी यह बाल खीचने वाला कंगी है जी कंगी तो तू इसको अंदर क्यों लेके जा रहा है तू अंदर पेपर देने जा रहा है कि फैसंसों में जा रहा है तू बाहर फेक क्या इसको ये तेरे पास क्या है ये तुने क्या रखा है सर जी मम्मी पैसा दिर थी वही रखा हूं जी डस का नोट है डस का नोट है चाहे बीस का नोट है इसको भी बहार रख क्या पेपर रूम में कुछ नहीं लेके जाना है सभी लोग अपने अपने जगा पर सांती से बैट जाओ मैं सभी लोगों को कोच्चन पेपर और आंसर सीट बाटने जा रहा हूँ और जितना मुझसे बस सकते हो बचो मैं कमें सर आईए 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 स्रीमान जी आफिका तो इंतिजार हो रहा था आफिक ये वज़े से तो अभी तक पेपर रुका हुआ है पढ़ारी है? कम से कम पेपर वाले दिन तो जल्दी आ जाया करो ना लायक कहीं का गो एंड सिट काय हुआ जी? अरे महराज जी जाई अपने सिंघासन पर बैढ़ जाईए तो जातो रहे थे तब बीच में टोक क्यों दिये? पीछे से टोक दिये आज का तो पेपर ही खराब हो जाएगा तो सभी लोगों को कोचन पेपर और आंसर सेट मिल चुका है? हां जी तो सभी लोग चुप करके अपना अपना पेपर करो और जितना मुझसे बस सकते हो बचो हां रे समोखन तू पेपर क्यों नहीं कर रहा है? तू बैठा क्यों है? सर जी पेपर में तीन चार कोचन जो है सलेबर्स के बाहर आये है जो बुक में नहीं है तो कोचन चेंज करा दीजिए अरे मैंने तो पूरा कोचन पेपर पढ़ा है कोई भी कोचन सलेबर्स के बाहर से नहीं आया है आया है सर बाहर से बुक में जो नहीं है सच बोल रहा हूं मैं मुझे ज़्यादा पता है कि तुझे ज़्यादा पता है बुक में है कि नहीं है पिछले 20 सालों से पढ़ा रहा हूँ यही बुक जी सर मैं आपकी बात मान रहा हूँ पर सीरिस बोल रहा हूँ बुक में यह कोशन नहीं है सर बाहर से आ गया है अरे नालायक तरे को सारी बुक याद है घर में जाकर तू चेक कर लेना ये सारे कोचन बुक में है घर में क्या जाना सर ये देखो, ये बुक है मैं पिछले एक घंटे से ढूंड रहा हूँ एक भी कोचन नहीं मिल रहा है मेरा दिमाग खराब हो गया है और मेरा इतना टाइम भी बरबाद हो गया है अरे गधे, तू बुक लेके बैठा है पेपर में पागल हो गया है क्या इधर ला बुक, जल्दी से दे मेरे को तू ये बुक अंदर कैसे लेके आया जब मैं बाहर चेकर कितर को अंदर भेजाऊं सर जी, उसका टेंसर मतलो वो मेरे दिमाग का कमाल है आप ज़्यादा जोर मट डालो अपने दिमाग पे सठिया जाओगे ये देखो, साइंस का पेपर है और हिंदी का बुक लेके बैठा है गदा तो कोचन कहां से मिलेगा नकल भी अकल से मारी जाती है नालायक कहीं का सर जी, समोकन बिल्कुल सहीं वो अलाहा है ये देखो, मेरे पास तो साइंस के बुक है इसमें भी वो कोचन नहीं मिल ला है मैं भी पिछले एक गंटे से डून रहा हूँ अरे नालायक, तो भी बुक लेके बैठा है ये क्या हो रहा है क्लास में ये सब छोड़ो, तुम दोनों ये बताओ कि तुम लोग बुक लेके कैसे आए क्लास के अंदर सर जी, कल छुट्टी होने के बाद हम दोनों अपने टेबल के नीचे बुक शिपका के चले गए थे तुम दोनों ऐसा करो, अपने अपने हाथ उपर करके खड़े हो जाओ अब देखना जब प्रीस्पल सराएंगे तब तुमारे साथ क्या होता है क्या लिखूं, मेरा तो अभी एक ही पेज भरा है समोखन ने कहा था, तीस-चालिस पेज लिखके आना मुझे तो कुछ आता ही नहीं है, मैं लिखूं इसमें क्या अगर पेज खाली छोड़ दूँगा, तो टीचर सिधे काटा माल देगा अगर मैं लिखा रहूंगा, तो टीचर भी डिश्टर्ब होगा चेक करते समय, तो वो कुछ ना कुछ तो देगा ही ऐसा करता हूँ, इसमें मैं गाना लिख देता हूँ पेज तो टीच चाली भरी जाएगा, इतना गाना तो मुझे आता ही है तेरी आखों के दर्या का, उतरना भे जरूरी था मुहाबत भे जरूरी थी, बिचड़ना भे जरूरी था और सर, कैसे चल ला है पेपर, कोई नकल वकल तो नहीं मार रहा है आपके क्लास में सर जी, ये देखो, ये लोग नकल मार रहा थे आज, इनके पास बुक मिली है मुझे अरे बेवकूफों, तुम लोग पागल हो क्या, पेपर में कोई बुक लेके आता है अगर फ्राइम वाले आ जाते, और तुम लोगों कोई पास बुक देख लेते, तो कितने इवेश्टी होते हमारे स्कूल की तुमने कभी सोचा है, और वो लोग वीडियो बनाते, टिक टॉक और यूटूब पर वारेल कर देते तो हमारे स्कूल के कितनी बदनामी होती, कि इनके स्कूल में सब बुक लेके पेपर देते हैं नहीं सर, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, हम दोनों तो इस स्कूल की इज़द और बढ़ाने में लगे थे इज़द बढ़ाने में? वो कैसे? वो कैसे रहना लाइकों? सर जी, हमारा पेपर ना काफी पहले हो चुका है, पर हम लोग पूरा पेपर करने के बाद एक बार बुक से क्रोस चेक कर रहे थे ताक कि कुछ गल्ती ना हो जाया, और हमारे सो में से सो नमबर आएं अगर सोचोच तर अगर हमारे सौ सीपा जाएंगे तो आपके स्कूल का कितना नाम हो गा वसमे लोग चेक कर रहे थे पेपर उम्हारा पहले ही हो गया था सब अंधोये बोलना एए हम लोग समसर है के लिए समद दिसकल को सब बाता है है नहीं सर नहीं प्लीज रहने दीजिये इस बार माप कर दीजिये आगे से हम लोग ऐसा नहीं करेंगे प्लीज सर माप कर दीजिये मैंने का क्लास से निकल चल निकल क्लास से नहीं सर नहीं रहने दीजिए अगर मैं एक्जाम में फेल हो गया न तो मेरे पापा बहुत मारेंगे मुझे और सर जी मैं आपको मेन बात बताऊं तो मेरी दादी की आखरी सांस चल रही है वो कहती हैं मरने से पहले समखुन को पास होते हुए देखना चाहती हूँ ताकि वो चैन की सास लेकर मर सकें और उनकी आत्मा को सांती मिले सर जी मेरे दादा जी तो मर गए हैं जी और मरने से पहले उन्होंने मेरे को अपने पास बुलाया और धीरे से मेरे काम में कहा कि बेटा तू इस बार पास हो जाना ये मेरी आखरी इच्छा है नहीं तो मेरी आत्मा जिंदगी बर भटकती रहेगी उसके बाद वो मर गए बस करो रुलाओगे क्या बस करो बस करो सास्तरी जी आप समाल लेना मैं जा रहा हूँ तुम लोग अपने इन चिकनी चुपड़ी बातों में प्रिंस्पर सर को फसा सकते हो लेकिन मेरे जैसे समार्ट और इंटेलेजन्ट टीचर को बेवकूफ नहीं बना सकते हो सर जी मेरे घर में तो रिष्टेदार आने शुरू हो गय है जी रोज कोई ना कोई रिष्टेदार आ जाता है और पूछते हैं कि तुम्हारा लड़का पास हो गया कि नहीं पास हो गया अगर पास हो गया तो कितने नंबरों से पास हो गया और आगे वो कौन सी कॉलेज में जाएगा सर जी मेरी तो साधी भी नहीं होगी अगर मैं फेल हो गया तो सब बोलेंगे इसे तो पढ़ना ही नहीं आता है यह पढ़ा लिखा नहीं है फिर मेरी साधी नहीं होगी और सबसे बड़ी बात मेरी तो जी अब भी बहुत परेशान हो जाएगी अगर वो परेशान हो क्या मेरी बेटी नहीं सर नहीं मेरा मतलब है कि सब बच्चे जो है वह आपके ही बेटा बेटी जैसे ही एना इसी लिए चलो बैड जाओ और चुप करके अपना अपना पेपर करो जितना मुझसे बस सकते हो बचो और आवाज बिलकुल नहीं आना चाहिए हाँ तेरी तवावाद कभी बंध ही नहीं होती है यहाँ पर तू पेपर देने आता है कि सबको डिस्टर्ब करने आता है मारना भी आता है मार के दिखाऊं तेरे को खुझाना भी आता है खुजा के दिखाओं तुरे को उल्टा खड़ाओं के चल लेता हूं चल के दिखाओं तुरे को क्या दिखा रहे हो तुम लोग एक दूसरे को अरे नालाई को जितना मुझसे बस सकते हो बचो झालाई के दूसरे को